Hello everyone, welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम Vandana Singh है। इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम जो है कंटिन्यू करेंगे। ये पार्ट टू है, ऑलरेडी हम पार्ट वन जो है वो कर चुके हैं, तो जिसने पार्ट वन नहीं देखा है तो वो देख सकता है। अन्य test series current affair notes course है ENGLISH MEDIUM में, तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके इसको रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और सारी डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगी। और जो UPPSC PRELIMS 2020 का कोर्स था उससे डायरेक्ट जो है 70 क्वेश्चंस आए हैं, आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ है। ओके, हम अपनी स्कीम जो है वो डिस्कस करते हैं। तो पहली हमारी स्कीम है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0। तो ये इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0 है, तो बेसिकली ये जो सीरीज़ है आ, मिशन इंद्रधनुष की, और ये जो लॉन्च हुई है ये फरवरी 2021 में जो है लॉन्च हुई है। इसका काम क्या था कि जितने भी चिल्ड्रन या प्रेग्नेंट वुमेन है जिन्होंने जो रूटीन इम्यूनाइजेशन होती है वो जिन्होंने मिस कर दी है ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन, तो उसको कवर करना इसका जो है मेन एम था। तो ये जो बेसिकली जो ये है, ये सीरीज़ है 3.0 जो मिशन इंद्रधनुष की है। तो मिशन इंद्रधनुष जो स्कीम है वो लॉन्च हुई थी 2014 में, तो दिसंबर 2014 में लॉन्च हुई थी। और इसका काम क्या था कि to achieve full immunization coverage for all the children and pregnant women. तो प्रेग्नेंट वुमेन और चिल्ड्रन का जो है फुल इम्यूनाइजेशन कवरेज जो है अचीव करना, तो इसका जो है मिशन इंद्रधनुष का ये एम था। और इसके अंदर जो है वैक्सीनेशन दी गई है अगेंस्ट 12 वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिसीज, तो 12 वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिसीज के अगेंस्ट इसमें वैक्सीनेशन प्रोवाइड की जाएगी मिशन इंद्रधनुष धनुष के अंदर। और वो इस जो वैक्सीन है वो है diphtheria, whooping cough, tetanus, polio, tuberculosis, hepatitis, meningitis and pneumonia, haemophilus influenza type B infection, Japanese encephalitis, rotavirus vaccine और pneumococcal conjugate vaccine and measles rubella. और इसमें क्या है, जो वैक्सीन है अगेंस्ट जापानीज इंसेफ्लाइटिस और इन्फ्लुएंजा टाइप बी वो जो है सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट में जो है प्रोवाइड की जाएगी। इंटेंसिफाई मिशन इंद्रधनुष जो है वो इसको 1.0 कहते हैं। तो इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 1.0 जो है वो लॉन्च हुआ था अक्टूबर 8 2017 में। तो 8 अक्टूबर 2017 में ये लॉन्च हुआ था। और इसका काम क्या था कि जो इम्यूनाइजेशन कवरेज है उसको जो है इम्प्रूव करना in select district and cities, और जो है इम्यूनाइजेशन को मोर देन 90% जो है कवर करना बाय दिसंबर 2018। तो ये जो है इसमें जो पहले एम था वो 2020 था, लेकिन इंद्रधनुष जो इंटेंसिफाइड था उसमें 1.0 में इसको जो है रिड्यूस करके 2018 कर दिया था। इस इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष में जो ग्रेटर फोकस था वो अर्बन एरिया को दिया गया था। तो बेसिकली जो मिशन इंद्रधनुष स्कीम है उसमें जो है अर्बन एरिया जो है ज़्यादा लेफ्ट आउट हो गया था, तो इसमें जो है फोकस जो है ज़्यादा जो है अर्बन एरिया को दिया गया।
फिर इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0 2.0 लॉन्च हुआ। Basically it's a nation wide immunization programme जिसका काम जो था कि इसको जो है 25 इयर्स पल्स पोलियो प्रोग्राम को हो गए थे और उसको मार्क करा था इसने मिशन इंद्रधनुष ने। और पल्स पोलियो जो है वो लॉन्च हुआ था 1995 में। तो ये इंपॉर्टेंट है, पल्स पोलियो कब लॉन्च हुआ था? 1995 में। तो इसका काम क्या था कि एटलीस्ट 90% पैन इंडिया इम्यूनाइजेशन कवरेज जो है अचीव करना है बाय 2022। तो जो है 90% पैन इम्यूनाइजेशन कवरेज इंक्रीज करना है बाय 2022। ये बेसिकली 25 ईयर्स जो है पल्स पोलियो प्रोग्राम को मार्क करता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है, 25 ईयर्स को जो मार्क करता है इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0। और लॉन्च ये कब हुआ था पल्स पोलियो? 1995 में। नेक्स्ट स्कीम है आपकी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जिसको हम बेसिकली आयुष्मान भारत स्कीम के नाम से जानते हैं। बेसिकली इसका ये जो लॉन्च हुई थी वो सितंबर 2018 में लॉन्च हुई थी और ये वर्ल्ड की जो है लार्जेस्ट हेल्थ इंश्योरेंस जो स्कीम है जो फुल्ली फाइनेंस्ड बाय गवर्नमेंट है। तो वर्ल्ड की लार्जेस्ट हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है जो फुल्ली फाइनेंस्ड बाय गवर्नमेंट है। इसमें जो है हर फैमिली को 5 लाख जो कवरेज है वो दिया जाएगा पर ईयर। तो हर फैमिली को 5 lakh per family per year for secondary and tertiary coverage. तो basically secondary and tertiary care hospitalisation के थ्रू पब्लिक और प्राइवेट जितने भी हॉस्पिटल्स हैं उसमें 5 लाख पर फैमिली पर ईयर दिया जाएगा। इसमें बेसिकली 10.7 करोड़ जो पुअर हैं वो कवर किए जाएंगे और इसके अकॉर्डिंग कितना हो गया, ये हो गया 50 करोड़ बेनिफिशरी जो हैं वो बेसिकली इसके अंदर कवर्ड होंगे। और ये एक कैशलेस स्कीम है, मतलब इसके अंदर जो है वो कैश प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र नहीं होगा। बेसिकली आप हॉस्पिटल में जाएंगे, जो भी आपका खर्चा होगा वो गवर्नमेंट जो है बियर करेगी। तो बेसिकली 2018 में हुआ था और 5 लाख दिया जाएगा और कवरेज 10.74 करोड़ पुअर। नेक्स्ट स्कीम है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। तो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन जो स्कीम है वो 2020 में लॉन्च हुई थी और बेसिकली ये पायलट मोड में लॉन्च हुई है 6 यूनियन टेरिटरीज के अंदर। तो 6 यूनियन टेरिटरीज के अंदर जो है पायलट मोड में लॉन्च हुई है, तो सारे यूटीज इसके अंदर कवर्ड हैं एक्सेप्ट जो है दिल्ली, एक्सेप्ट दिल्ली जो है सारे यूटीज इसके अंदर कवर्ड हैं। और बेसिकली इसका इसकी it comprises of the 6 की बिल्डिंग ब्लॉक्स, मतलब नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के अंदर जो है 6 की बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। एक तो आपको हेल्थ आईडी मिलेगी, आ, हर जो पर्सन है उसको हेल्थ आईडी मिलेगी, डिजी डॉक्टर होगा, हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री होगी, पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड होगा, ई फार्मेसी और टेलीमेडिसिन। तो ये बेसिकली इसके जो है 6 बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं of the national digital health mission. तो अभी ये जो है पायलट मोड में 6 यूटीज में जो है लॉन्च हुआ है।
नेक्स्ट है strengthening teaching learning and result for state stars project. तो बेसिकली ये स्टार्स प्रोजेक्ट के नाम से जो है वो जाना जाता है, तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे स्टार्स प्रोजेक्ट जो है वो एजुकेशन से रिलेटेड है। तो स्टार प्रोजेक्ट जो है एजुकेशन से रिलेटेड है और इसका लॉन्च ईयर है 2020। बेसिकली ये ministry of education, department of economic affair and world bank ने मिलकर जो है ये एग्रीमेंट जो है साइन किया है। तो ये ministry of education, department of economic affair and world bank ने मिलकर जो है स्टार प्रोजेक्ट साइन किया है। और बेसिकली इस प्रोजेक्ट का काम है to improve the quality and governance of the school education in 6 Indian state. तो 6 इंडियन स्टेट में जो है quality and governance of school education को जो है इम्प्रूव करना, और ये 6 स्टेट हैं हिमाचल प्रदेश, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा एंड राजस्थान। तो ये सारे जो है स्टेट है, इन 6 स्टेट में जो है इम्प्रूव करना है। स्टार्स प्रोजेक्ट आप ध्यान रखेंगे एजुकेशन से रिलेटेड है, स्कूल एजुकेशन से, और इसको जो है वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके जो है साइन किया गया है। नेक्स्ट है मिड डे मील स्कीम। तो mid day meal scheme basically ये गारंटी करती है कि एक मील जो है स्कूल जितने भी चिल्ड्रन हैं गवर्नमेंट एंड एडेड स्कूल या मदरसा में, उनको समग्र शिक्षा के अंदर एक मील जो है वो गारंटी की जाए। तो स्टूडेंट कौन से, क्लास 8 तक के स्टूडेंट को जो है एक जो है न्यूट्रिशनल कुक्ड मील जो है वो गारंटी की जाएगी एटलीस्ट 200 डेज इन अ ईयर। तो कम से कम जो है 200 डेज, मतलब 365 डेज में से 200 डेज मिनिमम जो है ये मील प्रोवाइड होनी चाहिए। तो मिड डे मील स्कीम जो है वो लॉन्च हुई थी 1995 में, और 1995 में इसका नाम क्या था, national programme of nutritional support to primary education. और बेसिकली ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, तो इसमें जो है सेंटर और स्टेट जो है दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं। और इन 2014 जो है स्कीम को रिलॉन्च किया गया, सॉरी इन 2004, 2004 को जो स्कीम को रिलॉन्च किया गया as a mid day meal scheme. तो इसमें क्या है कि जो चिल्ड्रन हैं उनका क्राइटेरिया है कि प्राइमरी स्कूल के बच्चों को कितनी कैलोरी दी जाएगी और कितना प्रोटीन दिया जाएगा, और जो अपर प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं उनको कितना दिया जाएगा। तो जो प्राइमरी स्कूल के जो स्टूडेंट हैं, चिल्ड्रन हैं, उनको जो है एटलीस्ट 450 calorie with the 12 gram of protein जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये इतना जो है पर डे ये इतना प्रोवाइड किया जाएगा। और जो चिल्ड्रन है पर प्राइमरी में उनको 700 calorie with 20 gram of protein provide किया जाएगा। तो प्राइमरी वाले को 450 कैलोरी और 12 ग्राम प्रोटीन, और अपर प्राइमरी वाले को 700 कैलोरी और 20 ग्राम प्रोटीन। तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे वो एटलीस्ट 20 डेज है इन अ ईयर और क्लास 8 तक के प्रोवाइड किया जाएगा। 1995 में लॉन्च हुई थी एज एन पी एन एस पी ई और 2014 में एज अ रीलॉन्च हुई mid day meal scheme. Next है scheme for the promotion of academic and research collaboration, जिसको हम स्पार्क कहते हैं। तो इस स्कीम का काम क्या है कि जो भी रिसर्च इकोसिस्टम है इंडिया के हायर एजुकेशन में उसको इम्प्रूव करना। तो बेसिकली इसमें क्या होगा कि जितने भी आपके जो एकेडमिक और रिसर्च कोलैबोरेशन है बिटवीन इंडियन इंस्टीट्यूशन और जो best institution in the world है उनके बीच में जो है कोलैबोरेट किया जाएगा और जिससे जो है research ecosystem of India's higher education जो है इम्प्रूव होगा। तो इसमें जो कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूट है वो आईआईटी केजीपी है, मतलब आईआईटी खड़गपुर जो जो है स्पार्क प्रोग्राम जो है वो इम्प्लीमेंट करेगा। तो आईआईटी केजीपी जो है वो कोऑर्डिनेटिंग इंस्टीट्यूट है स्पार्क प्रोग्राम का। तो आपको जो है स्पार्क प्रोग्राम किससे रिलेटेड है, तो रिसर्च को बढ़ावा देना इन हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो जितने भी हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं उसमें जो है रिसर्च को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 3.0। तो बेसिकली ये भी जो है 1.0, 2.0 और 3.0 जो है ये लॉन्च हुआ है। तो ये बाकी जो है उसकी सीरीज़ है। तो इसमें क्या है, इसमें ये एनविसेज किया गया है कि जो 8 लाख कैंडिडेट हैं उनको जो है ट्रेन किया जाएगा over a period of 2020-2021। तो 2020-2021 के अंदर जो है एट लाख, 8 लाख कैंडिडेट को जो है वो ट्रेन किया जाएगा। तो जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो है वो लॉन्च 2015 में हुआ था और जो है इसको मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट ने जो है लॉन्च किया था और ये इम्प्लीमेंट हुआ था बाय एनएसडीसी। तो नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन जो है उसने इसको जो है इम्प्लीमेंट किया था। ऑब्जेक्टिव क्या था कि नेशनल ऑब्जेक्टिव जो है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो स्कीम है उसका ऑब्जेक्टिव ये था कि जो लार्ज नंबर ऑफ यूथ हैं वो जो है उनको अनेबल करें कि वो industry relevant relevant skill training जो है उसको अडॉप्ट कर सकें फॉर देयर बेटर लाइवलीहुड। तो बेसिकली इट जस्ट कि मतलब uh, एक तरह से ये एम्प्लॉयमेंट के लिए है कि मतलब स्किल स्किल ट्रेनिंग देना जिससे वो जो है अपना जो है लाइवलीहुड जो है सिक्योर कर सकें। और प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 2.0, तो पहले 1.0 हुआ ये 2015 में एंड फिर 2.0, तो ये जो है 2016 से 2020 तक के लिए है। इसमें क्या था कि लार्ज नंबर ऑफ यूथ को जो है मोबिलाइज करना कि वो क्वालिटी स्किल ट्रेनिंग और उनको एम्प्लॉयबल बनाना और वो अपना लाइवलीहुड अर्न कर सकें। और इस स्कीम में जो है 4 साल में कम से कम 10 मिलियन यूथ, 10 मिलियन यूथ जो है वो बेनिफिट हुए हैं 2016 से 2020 के बीच में। तो 10 मिलियन यूथ जो है इसमें बेनिफिट हुए हैं। नेक्स्ट है पोषण अभियान। तो पोषण अभियान को बोलते हैं नेशनल न्यूट्रिशन मिशन। ये जो लॉन्च हुआ था वो 8 मार्च 2018 में लॉन्च हुआ था। तो 8 मार्च को जो आपका जो है विमेन डे होता है। तो 8 मार्च को जो है ये लॉन्च हुआ था। एंड पोषण अभियान जो टारगेट करता है कि इसमें जो है स्टंटिंग, अंडर न्यूट्रिशन, अनीमिया और जो है रिड्यूस लो बर्थ वेट, तो इन सारी चीज़ों को रिड्यूस करना है। तो स्टंटिंग को कितना रिड्यूस करना है? 2%। अंडर न्यूट्रिशन को कितना रिड्यूस करना है? 2% पर एनम। और एनीमिया को कितना रिड्यूस करना है? 3% पर एनम। और रिड्यूस लो बर्थ वेट को कितना रिड्यूस करना है? 2% पर एनम। तो इसमें जो है stunting, under nutrition, reduce low birth rate, इन सबको 2% रिड्यूस करना है, लेकिन अनीमिया जो है इकलौता उसको 3% करना है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज मत होना, सब 2% नहीं है, अनीमिया जो है वो 3% पर एनम है। तो मिशन का बेसिकली काम क्या है कि जो स्टंटिंग है उसको जो है 38.4% से लेके 25% बाई 2020 जो है रिड्यूस करना है। तो 25% जो है स्टंटिंग को रिड्यूस करना मतलब यहाँ तक लेके आना है 2020 तक। और बेसिकली इसका मिशन का नाम है मिशन 25 बाय 2022। तो आपसे अगर पूछा जाए कि मिशन 25 बाय 2022 किससे रिलेटेड है, तो बेसिकली ये जो है स्टंटिंग से रिलेटेड है। स्टंटिंग जो है 38.4 जो है एनएफएस और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 के अकॉर्डिंग जो 38.4 जो है आपकी स्टंटिंग है उसको रिड्यूस करके आपको 25% करना है बाय 2020। तो ये मिशन 25 बाय 2020 स्टंटिंग से रिलेटेड है। नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। तो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण बेसिकली क्या है कि जो इंदिरा आवास योजना थी उसको रीस्ट्रक्चर करके प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण योजना जो है 1 अप्रैल 2016, तो ये 2016 में इसको लॉन्च किया गया। इसका काम क्या था कि जो है पक्का हाउस प्रोवाइड करना with the basic amenities to the house all houseless house holder और basically those who are living in the कच्चा हाउस बाय 2022। तो 2022 तक जो है जितने भी लोग कच्चे घर में रह रहे हैं उनको जो है एक पक्का हाउस प्रोवाइड करना जिसमें सारी बेसिक एमिनिटीज़ होगी, मतलब टैप वाटर उनको मिलेगा, लाइट की फैसिलिटीज़ मिलेगी, लाइट फिटिंग फैसिलिटीज़, मतलब जितनी भी आपकी जो बेसिक एमिनिटीज़ हैं, टॉयलेट होगा उसमें, एंड जितनी सारी ये बेसिक एमिनिटीज़ हैं वो सारी उसको मिलेंगी प्रधानमंत्री आवास प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में। इसमें जो है construction 2.95 crore houses with basic amenities by year 2022। तो टारगेट क्या है, 2.95 करोड़ हाउसेज को जो है कंस्ट्रक्ट करना है बाय 2022। नेक्स्ट है आपका member of parliament local area development scheme, जिसको हम एमपी लेड कहते हैं। तो ये जो है कोविड के टाइम में बहुत ज़्यादा स्कीम जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर रही है, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आई है, क्योंकि कोविड के टाइम में जो है एमपी लेड को जो है सस्पेंड कर दिया था और बेसिकली ये डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट के अंदर इसको के अकॉर्डिंग इसको अंदर ले लिया था। तो एमपी लेड को जो है सस्पेंड कर दिया था। एंड बेसिकली ये जो एमपी लेड स्कीम है वो लॉन्च हुई थी दिसंबर 1993 में। और इसका काम क्या है कि जो भी जितने भी अब मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं वो जो है वर्क रिकमेंड करेंगे for the creation of durable community asset और जितने भी बेसिक फैसिलिटीज़ हैं इंक्लूडिंग कम्युनिटी इंफ्रास्ट्रक्चर और जितने भी सारी चीज़ें। बेसिकली इसका काम क्या है कि जितने भी एमपीज़ हैं वो अपने जो एरिया है उसमें है वो जो है वर्क जो है रिकमेंड करेंगे, मतलब क्या इंफ्रास्ट्रक्चर, क्या डेवलपमेंट नेचर का वर्क होना है वो सब जो है रिकमेंड करेंगे। जो annual MP led fund entitlement entitlement है पर एमपी कॉन्स्टिट्यूएंसी वो पाँच करोड़ रुपए है। तो मतलब एक साल में जो है एक एमपी को जो है एमपी लेड के अंदर जो है फाइव करोड़ रुपीस जो है वो दिए जाते हैं। तो पाँच करोड़ रुपए जो है वो दिए जाते हैं। जो एमपीज हैं वो हर साल जो है वो वर्क रिकमेंड करते हैं और इसमें क्या है एटलीस्ट जो fifteen percent of the MP led entitlement है वो उन एरिया में दिया जाएगा जहाँ शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन रहती है। तो मतलब जितना भी आपको जो है आपका हंड्रेड परसेंट जो वर्क है उसमें आ, मतलब हंड्रेड परसेंट जो फंड है उसमें से जो फिफ्टीन परसेंट जो आपका एमपी लेड एंटाइटलमेंट है वो जो है शेड्यूल कास्ट को दिया जाएगा और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो शेड्यूल कास्ट एरिया को, जो एरिया जो है शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं उन एरिया को दिया जाएगा और सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जो है जो एरिया इनहेबिटेड बाय एसटीज, तो शेड्यूल ट्राइब पॉपुलेशन जहाँ इनहेबिटेड करती है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट वहाँ दिया जाएगा। तो इसमें रिकमेंडेशन ऑफ वर्क क्या है कि जो लोकसभा मेंबर हैं वो रिकमेंड कर सकते हैं वर्क इन देयर कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो लोकसभा मेंबर जो है जो जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो खड़े हुए हैं, इलेक्ट हुए हैं, वहाँ ये जो है अपना वर्क रिकमेंड कर कर सकते हैं। जो राज्यसभा के इलेक्टेड मेंबर हैं वो अपना वर्क रिकमेंड कर सकते हैं anywhere in the state from which they were elected. तो मतलब अगर आ, किसी भी किसी भी स्टेट से जो इलेक्ट हुए हैं वो, जैसे कोई भी राज्यसभा का मेंबर है अगर वो उत्तर प्रदेश से इलेक्ट हुआ है तो वो उत्तर प्रदेश के अंदर कहीं भी अपना वर्क जो है वो रिकमेंड कर सकता है। जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं लोकसभा के और राज्यसभा के, तो लोकसभा के जो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं जैसे एंग्लो इंडियंस हो गए और राज्यसभा के जो हो गए जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है बारह लोगों को, तो वो जो अपना वर्क है वो सेलेक्ट कर सकते हैं एनीवेयर इन द कंट्री। तो वो अपना वर्क जो है कहीं भी किसी भी जगह जो है पूरी कंट्री में कहीं भी जो है वो रिकमेंड कर सकते हैं। तो लोकसभा जो है इलेक्टेड मेंबर जो होंगे लोकसभा के वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में करेंगे, राज्यसभा के करेंगे वो किसी भी स्टेट में कर देंगे और नॉमिनेटेड मेंबर जो है लोकसभा या राज्यसभा के वो कहीं भी किसी भी कंट्री में कर देंगे रिकमेंड वर्क। तो नेक्स्ट है Atmanirbhar Bharat arise Atal new challenge, new India challenge. तो बेसिकली ये जो लॉन्च हुआ था ये ट्वेंटी ट्वेंटी में हुआ था, इसको लॉन्च किया था अटल इनोवेशन मिशन नीति आयोग। तो ट्वेंटी ट्वेंटी में जो UPPSC है उसमें ये क्वेश्चन आया था कि अटल इनोवेशन मिशन जो है वो किसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया था? तो इसका आंसर जो है एक ऑप्शन में नीति आयोग दे रखा था। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं तो इनको ज़रा थोड़ा ध्यान रख रखिए कि किसने लॉन्च किया है, क्या लॉन्च किया है। तो आत्मनिर्भर भारत अराइज जो है, अटल न्यू इंडिया चैलेंज जो है वो भी नीति आयोग ने लॉन्च किया है। इसका काम क्या है कि जितनी भी अप्लाइड रिसर्च और इनोवेशन है एमएसएमई में और स्टार्टअप में बेसिकली उसको जो है इन्हेंस करना। तो ये जो अराइज जो मिशन है वो बेसिकली एमएसएमई और स्टार्टअप में रिसर्च और इनोवेशन को बढ़ावा देता है। तो ये जो प्रोग्राम है वो ड्रिवन हुआ है बाय इसरो, मतलब इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और चार मिनिस्ट्री, वो चार मिनिस्ट्री है ministry of defence, ministry of food processing, ministry of health and family welfare and ministry of housing and urban affair. तो बेसिकली ये इसरो प्लस चार जो मिनिस्ट्रीज हैं और लॉन्च किया है नीति आयोग ने, और ये जो बढ़ावा देता है वो research and innovation है इंडियन एमएसएमई, मतलब micro and small medium enterprises जितने हैं वो और स्टार्टअप्स को, और 2020 में ये लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट है आपका एस्पिरेशन डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, जिसको हम एडीपी कहते हैं। तो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम एडीपी ये बेसिकली नीति आयोग ने लॉन्च किया है। इसका काम क्या है कि जितना भी आपके जितने भी मोस्ट अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट हैं इंडिया के, उनको जो है इफेक्टिवली ट्रांसफॉर्म करना, मतलब उनको जो है इस कैटेगरी से बाहर निकालना और उनको बेसिकली ट्रांसफॉर्म करना। और इस प्रोग्राम के अंदर जो है 115 डिस्ट्रिक्ट जो है आइडेंटिफाई हुई हैं, एक सौ पंद्रह डिस्ट्रिक्ट आइडेंटिफाई हुई हैं और basically at least one district from each state. तो 115 डिस्ट्रिक्ट आइडेंटिफाई हुई हैं और एक हर एक डिस्ट्रिक्ट फ्रॉम ईच स्टेट। और जो इसके अंदर पैरामीटर इंक्लूडेड हैं कि मतलब किस जो डिस्ट्रिक्ट है उनको एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जो है वो कंसीडर किया जाएगा। तो बेसिकली जो, जो डेप्रिवेशन है enumerated upon socio economic caste census, key health and education performance indicator and state of basic infrastructure infrastructure, तो ये पैरामीटर इंक्लूड हैं। और ये जो है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम है, इसमें एक रैंकिंग मिलती है इन सारे डिस्ट्रिक्ट्स को, और वो रैंकिंग जो है बेस्ड होती है 49 इंडिकेटर्स अक्रॉस 5 सेक्टर्स, और वो 5 सेक्टर्स हैं health and nutrition, education, agriculture, water water resource, financial inclusion and skill development and basic infrastructure. तो ये जो है 5 सेक्टर्स हैं, 49 इंडिकेटर्स हैं, ये इसके 3 पैरामीटर्स हैं, 115 डिस्ट्रिक्ट्स आइडेंटिफाई हुई हैं और इसका काम क्या है। और बेसिकली ये एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम भी नीति आयोग का है, तो ये भी जो है नीति आयोग का है। तो आप इसको जो है ministry of social justice environment या ट्राइबल अफेयर ये सब देके आपको कंफ्यूज किया जा सकता है, तो आप यहाँ ध्यान रखेंगे it's a programme of the NITI Aayog और इसका काम क्या है, जो इंडिया के मोस्ट अंडर डेवलप्ड डिस्ट्रिक्ट हैं उनको ट्रांसफॉर्म करना, तो ये इससे रिलेटेड है।
कि लूसेंट जर्नल साइंस और घटना चक्र की, घटना चक्र जो साइंस है उसकी समरी है। मैंने कुछ मैंने लेक्चर्स बनाए हैं अनअकैडमी पे, तो आप जो है इस समरी को जो है फॉलो कर सकते हैं। तो आपने अगर ये कर लिया तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बेसिकली ये मेरा यूज़र नेम है वंदना डॉट सिंह एटी सेवन, तो आप इसको जो है फॉलो कर सकते हैं और यहाँ जो है अपना सारा जो है रिवीजन कर सकते हैं। लास्ट डेज के लिए ये सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा कि अगर आप लास्ट डेज के लिए सबसे ज़्यादा आपके लिए बेस्ट रहेगा, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और बेसिकली ये Telegram Channel है ACE UPPSC, तो यहाँ आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। मैं इसमें free daily quiz, answer writing, editorial ये सब अपडेट करती हूँ और आप मुझे यूट्यूब पे फॉलो करते रहिए ऐसे वीडियोस के लिए। Thank you and all the best.